AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे होंगे कि upsssc Latest Update today। तो upsssc की क्या है आज की अपडेट, उसको चलिए देखते हैं। वीडियो भर्ती डीवी नोटिस जारी, चार हजार पैंसठ अभ्यर्थियों की डीवी उनतीस अप्रैल से सत्रह मई तक। हालांकि मैंने दो दिन तीन दिन पहले ही बताया था या बीस दिन पहले भी जो वीडियो डाला था तो उसमें कहा था कि वीडियो की जो सूचना मिल रही थी उसके अनुसार पंद्रह या सोलह अप्रैल तक हर हाल में डीवी नोटिस जारी हो जाएगी और वैसा ही हुआ। आप चाहे यकीन न करें तो कल परसों का आप मॉर्निंग का वीडियो देख लीजिए, आपको स्पष्ट हो जाएगा। और देखिए आगे क्या है कि हाई कोर्ट केस में मुख्य सेविका अभ्यर्थी थर्ड पार्टी बने कि नहीं, लेखपाल भर्ती में केजरीवाल केस अड़चन। तो क्या है अपडेट, चलिए वीडियो को अंत तक आप प्लीज़ देखेंगे जिससे कि सारी अपडेट आप तक पहुंच सके। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को भी शेयर करें। चलिए सबसे पहले तो हम लोग वीडियो भर्ती की डीवी नोटिस की बात कर लेते हैं जो कि कल देर शाम जारी हुई upsssc की तरफ से। ये देखिए, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, गोमती नगर, लखनऊ। ये सोलह अप्रैल देर शाम को जो है आवश्यक सूचना जारी हुई कि आयोग के विज्ञापन संख्या जीरो टू परीक्षा अब्लिक दो हज़ार अठारह सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक प्रतियोगात्मक परीक्षा दो हज़ार अठारह के अंतर्गत दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार तेईस एवं सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस को आयोजित लिखित पुनर्परीक्षा के स्कोर नॉर्मलाइज के आधार पर अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु चार हजार पैंसठ अभ्यर्थियों का परिणाम एवं कटाफ अंक माननीय आयोग के अनुमोदन उपरांत जो है दिनांक इक्कीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया गया था, जिसमें अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया गया था कि अर्हता या अभिलेख परीक्षण कार्यक्रम की सूचना जो है यथा समय पृथक से प्रकाशित की जाएगी। अतः विज्ञापन संख्या जीरो टू परीक्षा अब्लिक दो हज़ार अट्ठारह सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा दो हज़ार अठारह के अंतर्गत अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु चिन्हित उक्त चार हजार पैंसठ अभ्यर्थियों का अर्हता अभिलेख परीक्षण कार्यक्रम निम्न अनुसार आयोजित किया जाना है।
आप देख रहे होंगे कि 29 अप्रैल 2024 से चालू है और दो शिफ्टों में है, एक 10 बजे से है पाली फर्स्ट और पाली सेकंड जो है डेढ़ बजे से है। डेढ़ सौ मीन्स एक सौ पचास अभ्यर्थी की एक शिफ्ट में मीन्स पर डे जो है 300 अभ्यर्थियों की डीबी होनी है। तो उनतीस, तीस, फिर उसके बाद एक मई, दो मई, तीन मई, चार मई, ठीक है, फिर छः मई, इस प्रकार से फिर आठ मई, नौ मई, दस मई, चौदह मई और पंद्रह मई, सोलह मई, सत्रह मई को केवल डेढ़ सौ प्लस पंद्रह और साथ में अनुपस्थित अभ्यर्थी। इसके लिए अलग से भी बताया गया है कि अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु चिन्हित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर और अन्य चार प्रपत्र जो है आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। संबंधित अभ्यर्थी आयोग की website U P triple S C dot G O V dot in पर उपलब्ध लिंक पर क्लिक कर वांछित प्रविष्टियां अंकित करते हुए अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर और चार अन्य प्रपत्र डाउनलोड कर सकते हैं। अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु अर्ह पाए गए समस्त अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है कि अर्हता अभिलेख परीक्षण से पूर्व उनके समस्त अभिलेखों माने शैक्षिक अभिलेखों, आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्रों एवं आयु में शिथिलता के समर्थन में प्रस्तुत किए जाने वाले प्रमाण पत्रों या अभिलेखों का मूल प्रमाण पत्रों या अभिलेखों से मिलान व गहनता से परीक्षण किया जाएगा। अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु उपस्थित होने वाले अभ्यर्थियों को अपने समस्त शैक्षिक अभिलेखों, आरक्षण संबंधी प्रमाण एवं आयु में शिथिलता समर्थन में प्रमाण पत्र की मूल प्रति एवं उनकी छाया प्रति तथा पासपोर्ट साइज के दो रंगीन फोटोग्राफ के साथ ही डाउनलोड किए गए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर और चार प्रपत्र मुद्रित प्रतियों में वांछित प्रविष्टियां अंकित कर निर्धारित तिथि व समय पर अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु उपस्थित होना सुनिश्चित कर। अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु फोटोयुक्त पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड की मूल प्रति एवं छाया प्रति अवश्य लेकर आए। और साथ में यह भी है कि अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि किसी उचित कारण से यदि कोई अभ्यर्थी निर्धारित तिथि को अर्हता या अभिलेख परीक्षण हेतु अनुपस्थित रहता है तो इसकी जानकारी लिखित रूप से अभ्यर्थी द्वारा दिनांक 17 मई 2024 को पूर्वाह्न 11 बजे तक आयोग के कार्यालय में दी जाती है, तो सक्षम स्तर से अनुमति के उपरांत उसे दिनांक 17/5/2024 की द्वितीय पाली में से डेढ़ बजे वाले पाली में जो है डीबी के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। इसके बाद कोई यदि आता है तो उसे अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा। तो ये तो सोचिए, UPsssc की 2018 की भर्ती ये रोल अदा कर रही है। वहीं चलिए आपको थंबनेल में मैंने एक बात और लिखा है और वह है कि हाई कोर्ट केस में मुख्य सेविका अभ्यर्थी थर्ड पार्टी बने कि नहीं। तो हाई कोर्ट केस में देखिए, सभी मुख्य सेविका बहनों से बस एक ही बात इतना हम जानते हैं कि कोर्ट कोर्ट खेल कर अपना पैसा कभी मत बर्बाद करिए। आपकी तरफ से शासन, ये सब शासन की लड़ाई है, शासन लड़े, upsssc लड़े, आपने फीस दिया, परीक्षा दिया, तो आप थर्ड पार्टी बने कि सेकंड पार्टी, इससे कोई मतलब नहीं बनता हमारे ख्याल से। मेरा अपना मत है, आपका मत चाहे जो भी हो। मेरे मत के अनुसार आपको देखिए चुनावी समय है, माननीय मुख्यमंत्री जी से उनके जनता दरबार में बराबर ये प्रयास करना चाहिए, क्योंकि उनको भी महिलाओं से गर्ज होनी चाहिए, उनको महिलाओं का वोट चाहिए कि नहीं चाहिए। अरे लोकसभा है, इसके बाद विधानसभा भी तो कभी आएगा, इस बात का ध्यान जरूर होना चाहिए। आखिर में भर्ती को क्यों फाइनल नहीं करना चाहते, इसके लिए आप अपने मुखिया से बस आग्रह करिए, अपने पैसे बर्बाद मत करें कि थर्ड पार्टी बन के, हाँ भाई जिसकी मर्जी है, मैं कोई वो नहीं, लेकिन इतना जरूर कहूँगा कि शासन प्रशासन की गर्ज है उस भर्ती को फाइनल करे। शासन ने नियुक्त किया है उसको, जो अनीता सिंह ने डाला है रिट, आखिर में संविदा पर हम आप तो रखे नहीं थे, तो शासन उसकी जिम्मेदारी उठाए और भर्ती को फाइनल करे। उनको एक किनारे करके स्टे हटा के हर हाल भर्ती को फाइनल करना चाहिए। और दबाव देंगे अगर आप लोग तो निश्चित तौर पर भर्ती जल्द से जल्द फाइनल हो सकती है। वही चलिए लेखपाल भर्ती में केजरीवाल केस अड़चन, तो आपको देखिए इस पर भी अपडेट दिखा देते हैं कि देखिए केजरीवाल केस में जो है ये आप देख रहे हैं सोलह तीन सौ पचास अभी दो हज़ार चौबीस इनका डायरी नंबर है और ये उनतीस तारीख को ये भी स्टेटस में दिखा रहा है। वहीं अपना श्रीधर यादव वाला जो स्टे वाला ऑर्डर है इक्यावन आठ सौ सतहत्तर, वो भी उनतीस तारीख को अपना तो कंफर्म ही है। अब अड़चन क्या हो सकती है, जिस प्रकार से बीएड बीटीसी, बीएड वर्सेस बीटीसी की लड़ाई सुप्रीम कोर्ट में आठ अप्रैल को थी, तो एससीआई सर जो मिस तुषार मेहता सर जो है उस दिन नहीं आ सके।
तो क्या, चूंकि भाई देखिए केजरीवाल की भी केस बहुत महत्वपूर्ण है, वो चाहेंगे ज़रूर फाइनल होना। हालांकि अभी ये देखिए ये कंप्यूटर अपडेट है, इसलिए टेंटेटिवली जो होता है वो डेट बदल भी सकती है। तो केजरीवाल हो सकता है केजरीवाल की केस आप में अड़चन न बने, क्योंकि अभी जब तक काज लिस्ट नहीं आ जाती है दोनों की, मीन्स अपने की तो कंफर्म ही है, इनकी भी काज लिस्ट में अगर उनतीस सौ करता है तो तो भाई परेशानी है, लेकिन उस परेशानी को अपने वकील के जरिए संभाला जाए, यह अपनी कोर टीम से आपका आग्रह होना चाहिए। चूँकि शासन के बल पर कितना लड़ेंगे, शासन अगर चाहता तो अब तक एक मिनट में मामला फाइनल हो जाता। रही अर्जेंसी की बात, तो मुख्यमंत्री की केस है ये केजरीवाल, ये भी चाहे कि हर हाल में फ्राइडे तक ही फाइनल हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, इनको भी डेट नहीं मिली। सत्ताईस तक इनको सारे आर्गुमेंट प्रस्तुत करने हैं, उसके बाद इनकी सुनवाई। तो क्या होगी अपडेट इनकी, वो तो देखने की बात होगी। कॉज लिस्ट आने दीजिए, इसलिए परेशान ना हो। बस आप सात हज़ार आठ सौ सत्तानवे जितने भी सेलेक्ट हैं, आप सभी की एक धारणा होनी चाहिए कि अपनी सुप्रीम कोर्ट टीम को मजबूती प्रदान करें और अपने वकील की लड़ाई जो है वही कारगर साबित करेगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you.